Hello and welcome to Future Clicks. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Nikon Z50 में White Balance को किस प्रकार से सेट करते हैं। तो जितने भी तरीके हैं इस कैमरे के अंदर White Balance को या फिर कलर को सेट करने के लिए, चाहे वो पिक्चर कंट्रोल हो या फिर आपका White Balance हो। White Balance के अंदर दो प्रोफाइल्स इस कैमरे में मिलती है, उससे हम किस प्रकार से कैमरे के अंदर कलर को बैलेंस करते हैं, White Balance को प्रॉपर इस कैमरे से अचीव करते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह के वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पे मिलने वाले हैं, तो अपने दोस्तों को भी आप शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आपको मैं बताता हूँ कि वेडिंग्स के अंदर किस प्रकार से आपको कलर बैलेंस आपको Nikon Z50 में करना चाहिए और जो भी तरीके हैं White Balance को सेट करने के, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ और प्रैक्टिकल भी साथ साथ मैं आपको इस कैमरे पे दिखा दूंगा कि किस प्रकार से आपको सेटिंग्स अप्लाई करनी है कैमरे के अंदर। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कैमरे के आई बटन को प्रेस करते हैं। यहाँ पे आपको कैमरे की जो भी सेटिंग्स होती है आपको अपने आप दिख जाती है यहाँ पे, लेकिन हम बात कर रहे हैं White Balance की। इससे पहले दोस्तों, मैं आपको White Balance को समझाने से पहले मैं आपको इस कैमरे के अंदर जो पिक्चर कंट्रोल होते हैं उसके बारे में थोड़ा सा समझाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेट पिक्चर कंट्रोल। यहाँ पे हम जैसे ही ओके करेंगे तो आपके पास auto, standard, natural, vivid, micro, portrait, landscape, flat, इसके अलावा दोस्तों आपके पास 20 अलग अलग यानी आपके पास क्रिएटिव फिल्टर्स इस कैमरे के अंदर दिए गए हैं, जिनकी मदद से आप क्रिएटिव फोटोग्राफी, क्रिएटिव वीडियोग्राफी इस कैमरे के साथ में कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको 20 अलग क्रिएटिव फिल्टर्स इस कैमरे में मिलते हैं और ये जितने भी फिल्टर्स हैं इनमें आपको अलग-अलग कलर प्रोफाइल मिलने वाली है। और बात करें हम प्रोफाइल्स की, तो आपको वेडिंग के हिसाब से अगर मैं सजेस्ट करूं तो दोस्तों हम ज़्यादातर क्या करते हैं, स्टैंडर्ड को यूज करते हैं। और स्टैंडर्ड में जैसे मैं मेन्यू में एक बार आपको लेके चलता हूँ, फ़ोटो की मेन्यू के अंदर अपन आ जाते हैं और यहाँ पे पिक्चर कंट्रोल में आते हैं, सेट पिक्चर कंट्रोल। यहाँ पे जो स्टैंडर्ड सेटिंग आपको दिख रही है, तो जितनी भी सेटिंग्स है ज़्यादातर हम स्टैंडर्ड या विविध ये दो Picture Controls यूज में लेते हैं वेडिंग्स के अंदर। इसके अलावा अगर हमें रो फुटेज रिकॉर्ड करना है या फिर हम जैसे प्री वेडिंग शूट करते हैं तो उसमें मान लो बाद में पोस्ट प्रोडक्शन में हम कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, यानी हम क्षमता रखते हैं बाद में कलर ग्रेडिंग की। तो इसमें एक प्रोफाइल आपको और मिल जाती है, वो है फ्लैट। यानी फ्लैट प्रोफाइल में आपको कलर्स जो होते हैं वो बिल्कुल ही नॉर्मल या साधारण मिलते हैं। यानी आपको अगर फ्लैट प्रोफाइल में आप वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं या शूट करते हैं तो आपको बाद में पोस्ट प्रोडक्शन के अंदर आपको एडिट करने का मौका मिलता है। आप एडिटिंग सॉफ्टवेयर के माध्यम से जितने भी कलर्स हैं, बैकग्राउंड नॉइज़ है, या फिर आपके पास जैसे कॉन्ट्रास्ट है, ब्राइटनेस है, ये सारी चीज़ें आप बाद में कर सकते हैं फ्लैट प्रोफाइल के साथ में, क्योंकि फ्लैट प्रोफाइल में कलर जो होते हैं बिल्कुल नॉर्मल या सिंपल होते हैं। इसके अलावा आपको स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड में भी आपके पास काफ़ी सेटिंग्स होती है, जिनमें आपकी quick sharp, sharpening, mid range, clarity, contrast, brightness, saturation, ये जितनी भी सेटिंग्स है इनकी वैल्यू को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो इस इस सारी इन्फॉर्मेशन को या इन सारी सेटिंग्स को आप अलग से अप्लाई कर करके थोड़ा सा आ, मतलब प्रैक्टिकल कीजिए, आपको बिल्कुल कलर बैलेंस का इस कैमरे में पता चलने वाला है कि हम किस प्रकार का कॉन्ट्रास्ट रखें, किस प्रकार की ब्राइटनेस रखें, जो प्रोफाइल्स हैं उनके अंदर सिचुएशन किस प्रकार से रखें। तो ये सारी चीज़ें आपको जब प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगी हंड्रेड परसेंट, ये मैं गारंटी देता हूँ आपको। इसके बाद में हम बात करते हैं, ये जो प्रोफाइल है इनमें सारे में आपको वो सेटिंग्स मिल जाएगी। तो आप किसी भी प्रोफाइल के अंदर जाके आप फोटोग्राफी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं White Balance की। तो यहाँ पे आपको जस्ट ऊपर ही पिक्चर कंट्रोल के ऊपर ही White Balance मिल जाता है। इसके अलावा हम बात करें आई बटन की, तो यहाँ पे आपको केल्विन का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो White Balance की आप यहाँ पे हम जब बात करते हैं तो बहुत सारे फोटोग्राफर्स मैंने देखे हैं जो White Balance में Auto को सिलेक्ट कर लेते हैं, यानी Auto में फ़ोटोग्राफी करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, जब भी हम White Balance को Auto करते हैं तो आपकी जो स्किन टोन होती है, चाहे वो ग्रूम या ब्राइड जो भी है, वो आपको प्रॉपर अचीव नहीं होने वाली है। उसमें रेडनेस आ जाएगी, उसमें येलो टोन आ जाएगी, यानी कोई ना कोई कलर का जो टोन है वो आपके चेहरे पे दिखाई देने वाला है। तो आपको Auto बिल्कुल नहीं करना है। मैं आपको एक ही सिचुएशन में Auto white balance सजेस्ट कर सकता हूँ, जब हम वेडिंग्स के अंदर नाइट फोटोग्राफी करते हैं जिसमें आपका dance party, DJ party, DJ पे डांस होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, अलग अलग तरह की कलर्स की लाइट्स आपको डीजे पर मिलती है, फ्लोर पे मिलती है, यानी अलग अलग प्रकार की आपको आरजीबी लाइट्स वहाँ पे मिलती है। तो वहाँ पे क्या होता है कि हम कलर्स को सेट करने का हमारे पास न तो टाइम होता है, क्योंकि इतनी कम सेकंड्स के यानी कुछ सेकंड्स में ही आपकी कलर्स है, आपकी लाइट्स है वो कलर चेंज कर रही है, तो वहाँ पे आप Auto आपके कैमरे में सेट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको केवल और केवल दो ऐसे मोड्स हैं White Balance के, वो मैं आपको प्रेफर करूँगा, जिसमें पहला है केल्विन, जिसको हम Color Temperature बोलते हैं। Color Temperature की वैल्यू जो है आपके पास इस किसी भी कैमरे के अंदर ढाई हज़ार से स्टार्ट हो जाती है, यानी आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें ढाई हज़ार से स्टार्ट है, ठीक है, ढाई हज़ार से ये स्टार्ट होके आपके कैमरे के अंदर ये टेन थाउजेंड तक जाती है। अब यहाँ से आपको सारा कलर बैलेंस सेट करना है आपके कैमरे में। अब डिपेंड करता है आप बोलो कि कौन सी वैल्यू हम सेट करें, तो फिक्स नहीं है, आपको लगभग आपका जो कलर बैलेंस है वो चार हज़ार से छः हज़ार के बीच में आप जिस परिस्थिति के अंदर फोटोग्राफी करें, जो आपके पास लाइट कंडीशनिंग है, उस हिसाब से आपको ये वैल्यू डिसाइड करनी होगी। तो जो भी वैल्यू आप डिसाइड करते हैं तो आप बिल्कुल उसको स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि मैंने अभी जो वैल्यू सेट करी है उसमें हमें किस प्रकार का कलर कैमरे को सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है, या हम जो कलर चाहते हैं वो कलर इस वैल्यू पे हमें अचीव हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। अभी जैसे मैं लाइव यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, जैसे अभी मैंने इसमें ढाई हज़ार की जो वैल्यू है वो सेट कर दी, ठीक है। अब आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जो फ्लावर आपको दिख रहा है, सामने फ्लावर पड़ा है लेकिन वो रेड कलर का है और इसके नीचे जो टब दिखाई दे रहा है वो वाइट कलर का है। कैमरे में अपने को वाइट कलर नहीं दिख रहा होगा, यानी उसमें ब्लू कलर आपका मिक्स हो रहा है। तो यहाँ पे क्या करते हैं हम, जैसे टेम्परे जो Color Temperature है आपका, उससे हम किस प्रकार से कलर को सेट करते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। ढाई हज़ार से हम इस केल्विन की वैल्यू को बढ़ाएंगे, यानी लगभग हम पाँच हज़ार और डबल फाइव डबल जीरो के बीच में इस सेटिंग को लेकर जाएंगे, तो आपको जो टब है वो वाइट दिखने लग जाएगा। यहाँ पे जैसे मैंने चलो डबल फाइव डबल जीरो ही कर दिया, अब मैं ओके करता हूँ। अब आपको यहाँ पे जो आपका टब है वो दिख रहा है वाइट कलर का और जो आपका फ्लावर है वो भी रेड कलर का हो गया है, यानी परफेक्ट मैचिंग हो गया है। यहाँ पे भी अगर कुछ कमी रह जाती है तो अपने पास एक ऑप्शन और होता है White Balance का, जो कि आपको हर प्रोफाइल में जो भी कलर बैलेंस की प्रोफाइल है उसके अंदर मिल जाएगा। इसमें हम नीचे आते हैं और यहाँ पे जो ब्रैकेट, इसमें आपको फिर से एक ब्रैकेटिंग का ऑप्शन मिलता है, जिसमें हम ग्रीनिश और मेजेंटा टोन को काट सकते हैं। यानी यहाँ पे अगर हम देखें तो ग्रीनिश टोन आ रही है, इसको हम थोड़ा सा बढ़ाते हैं, थोड़ा सा इसको नीचे करते हैं और सेट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल अपने को वाइट कलर का जो टब है वो दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप ब्रैकेटिंग से भी कलर को सेट कर सकते हैं। दूसरा जो White Balance मैं आपको बता रहा था वो था प्रीसेट मैनुअल। दोस्तों इस White Balance की सेटिंग किस प्रकार से करते हैं हम, अपने पास एक वाइट या फिर ग्रे पेपर होना चाहिए। उस वाइट या ग्रे पेपर का एक फ़ोटो हम कैमरे से क्लिक करेंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पे जो D one, D two, D three इनमें आके आपको उस फोटो को सेव करवाना है। ओके, उससे क्या होगा, आपका कैमरा जो वाइट कलर है उसको मैच करेगा और जो भी आप पिक्चर्स लेंगे वो वहाँ पे आपको आपका White Balance सेट करने में मदद करने वाला है। तो ये प्रीसेट मैनुअल्स में आपको इस प्रकार से सेटिंग करनी है। इसके अलावा जितने भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहे हैं White Balance के प्रीसेट्स के अंदर, वहाँ पे भी आपको ब्रैकेटिंग का ऑप्शन तो मिलने ही वाला है। तो इसका एक ऑप्शन आपको ये प्लस पॉइंट रहता है आपके पास White Balance को सेट करने के लिए। ब्रैकेटिंग का जो भी ऑप्शन जिस कैमरे में मिलता है उससे हम बहुत शानदार फोटोग्राफी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कैमरे के अंदर White Balance को सेट करिए। अब मैं आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों, जब हम नाइट के अंदर फोटोग्राफी करते हैं तो क्या करते हैं, फ्लैश को यूज करते हैं। अब दोस्तों फ्लैश की जो लाइट होती है वो वाइट यानी वाइट लाइट होती है, सॉफ्ट बिल्कुल। तो वाइट लाइट में हम अगर केल्विन पे जैसे फोटोग्राफी कर रहे हैं, kelvin white balance के साथ में, तो आपकी वाइट लाइट होगी उसको अगर हम केल्विन सेट करते हैं तो वो 5000 से आपके ऊपर होने चाहिए, ठीक है, तभी आपका जो एग्जैक्ट टोन है फोटोग्राफी में कलर्स का वो आप अचीव कर पाएंगे। अगर 5000 से नीचे आपने केल्विन कर दिया फ्लैश फोटोग्राफी के साथ में, तो आपका जो पिक्चर है वो ब्लू स्टोन दिखाई देने लग जाएगी आपकी पिक्चर के अंदर। तो इस, इसका थोड़ा ध्यान रखिए, दिन में आपको ऐसा कोई दिक्कत नहीं होने वाला। नाइट के अंदर आप कलर बैलेंस में केल्विन पे अगर आप फोटोग्राफी कर रहे हैं और फ्लैश के साथ में कर रहे हैं तो आपको अपना केल्विन जो टेम्परेचर है वो उसकी वैल्यू आपको 5000 से ऊपर ही रखनी है, तभी आपके पास अच्छा रिजल्ट कैमरे में आने वाला है। तो इस प्रकार से आप इस Nikon Z50 के अंदर White Balance को सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह के वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पे मिलने वाले हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल ज़रूर कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.